हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? तो देखिए हमारी चाय बन रही है। ये हमारी सुबह सुबह की चाय है जो कि बन रही है। कल हमारे यहाँ हमारी ननंद की बेटी आई थी, हमारी सासू माँ आई थी, तो सब लोग हैं घर ही पे अभी, तो हम उनको नाश्ता देने जा रहे हैं। सुबह सुबह का नाश्ता हम दे रहे हैं, तो नमकीन और चाय हम दे रहे हैं। उनको नमकीन और चाय पसंद है तो हम नमकीन और चाय दे रहे हैं सुबह सुबह। और हमारे सुबह के सारे काम अभी हो चुके हैं, कुछ काम हैं जो कि अभी रह गए हैं तो वो हम बाद में करेंगे। पहले हम सबको नाश्ता करवा देते हैं। बच्चे अभी सो रहे हैं तो बच्चे अभी नहीं उठे हैं, जब उठेंगे तो उनको भी हम नाश्ता कराएंगे। तो अभी बच्चों को कुछ और ही चाहिए होता है, बच्चे चाय नहीं पीते हैं, उन्हें चाय चाहिए होती है। और दोपहर का समय है तो ये हमारे यहाँ थोड़ा सा इलेक्ट्रिक का काम होना बाकी था ऊपर, तो ये हस्बैंड हमारे अभी मोटर सही करवा के आए हैं। तो पूरा तार देख रहे हैं कि घर में क्या क्या तार पड़ा हुआ है जो कि अच्छा है, तो उसको निकाल रहे हैं। और आयुष्मान मस्ती कर रहे हैं पापा के साथ में। तो जितना भी तार था इन्होंने सारा तार निकाल लिया है। और आयुष्मान की टीचर भी आने वाली हैं पढ़ाने इनको, तो हम उसके लिए भी इंतज़ाम कर दे रहे हैं। इनकी टेबल वगैरह लगा दे रहे हैं क्योंकि इनकी मैम अभी आती ही होंगी पढ़ाने इनको। ये कोचिंग पढ़ने लगेंगे, इनका यही टाइम है। तो ये देखिए इनका बैग भी हम यहीं पे रख देते हैं। और कुछ सामान है अभी जो कि इलेक्ट्रिशियन हमको दे के गए हैं, तो अभी चेक नहीं किया है हमने, तो इसको भी हम चेक करवा देते हैं। तो ये फ़ैन वाली जो प्लेट आती है, ये वही सारी प्लेट है, ये लेकर के आए हैं। और भी बहुत सारा सामान है जो कि इलेक्ट्रिशियन लेके आए हैं। पेमेंट हमने कर दिया था। और ये पर्चा भी हमारे लिए लाए हैं हमको दिखाने के लिए। और सारे स्विच वगैरह जितने भी लगते हैं, पंखों में जो जो चीज़ें लगती हैं, एमसीबी वगैरह, ये सारी ख़रीद के ले आए हैं क्योंकि ऊपर के पोर्शन में ये सारे जितने भी बल्ब होल्डर या जो भी पंखे वंखे हैं तो ये सारे लगने हैं, तो इसलिए इसका सामान हमने मंगा लिया है। और ये सारा कल सेट होगा, बस एक दो दिन में ही पूरा फिट हो जाएगा। ये पर्चा है जो कि मैंने अपने हस्बैंड को दे दिया है, उन्होंने देख लिया है पूरा हिसाब क्या है। और आयुष्मान की टीचर भी आ चुकी हैं इनको पढ़ाने, तो ये पढ़ने लगे हैं। थोड़ी देर पहले ये रो रहे थे और ये अब हंस रहे हैं, तो इनकी टीचर इनको रुलाने की कोशिश कर रही हैं, लेकिन ये रो नहीं रहे हैं।
बराबर हंसते जा रहे हैं। और एक छोटी सी ये बिल्ली पता नहीं हमारे घर में कहाँ से आई है, तो देखिए ये अपना वेट कर रही है, मशीन के ऊपर बैठी है। और ये कपड़े हमने धुल लिए हैं, मौसम बिल्कुल भी सही नहीं है तो हमने सारे कपड़े यूं ही टांग दिए हैं पानी निचोड़ने के लिए। जब पानी निचोड़ जाएगा तो हम इनको बरामदे में ही फैलाएंगे, क्योंकि इस तरह पानी के भरे हम बरामदे में फैलाते हैं तो पूरा बरामदा हमारा गीला हो जाता है। तो इसलिए हमने पानी निचोड़ने के लिए ये सारे कपड़े रख दिए हैं। इस टाइम मशीन ख़राब है, तो देखिए हमने सारे कपड़े पानी निचोड़ने के बाद बरामदे में ही फैला दिए हैं और ये हमारे सारे कपड़े रात भर में सूख जाएंगे। और इधर हमारे यहाँ थोड़ा बहुत सामान, जो बेकार सामान था वो निकला था, कई दिनों से रखा था। हम कबाड़ी वाले का इंतज़ार करते थे लेकिन ये नहीं आते थे और आज ये हमको दिखाई दे गए हैं, तो हमने सारा कबाड़ इनको दे दिया है। और हमारे हस्बैंड और हमारी सासू माँ और हमारे ननंद की बेटी आज सब लोग जा रहे हैं घूमने। तो घूमने क्या जाना है दोस्तों, ये नाग पंचमी की त्योहारी देने हमारी बड़ी वाली ननंद के घर जा रहे हैं। हमारी चार नंदे हैं और ये सेकंड वाली नंद की बेटी है घूमने।
ये कल आई थी घूमने।
तो आज ये मामा के साथ बोली कि मौसी के घर हम भी जाएंगे, तो ये तीनों लोग जा रहे हैं। और अभी एक दो बच्चे और हैं जिनको ये लोग लेंगे और इन सब लोग चले गए हैं। उसके बाद हम खाना पका रहे हैं बच्चों के लिए। बच्चों का पकौड़ी खाने का मन था तो हमने सोचा पकौड़ी के साथ हम सब्जी भी बना लेंगे। तो आज हम पकौड़ी वाली सब्जी बनाएंगे। दाल की दोस्तों पकौड़ी हमने बनाई है और दाल की ही हम सब्जी बनाएंगे। तो ये उड़द और चने की दाल है जिसकी हमने पकौड़ियाँ बनाई हैं। पकौड़ियाँ बनाने के बाद हम इसी जो हमारी ये थोड़ी सी दाल और बच गई थी, चने और उड़द की दाल बची हुई थी, उसको हमने सब्जी में यूज़ कर लिया है। तो इसकी हम सब्जी बनाएंगे। ये लहसुन और हरी मिर्च से हम इसको छौंक रहे हैं। तो ये सब्जी जो होती है बहुत ज़्यादा टेस्टी रहती है दोस्तों, खाने में इसमें बहुत स्वाद आता है। चाहे आप चावल के साथ खाएं चाहे रोटी के साथ खाएं, ये आपको बहुत अच्छी लगेगी। तो हम कुछ इसी तरह से बनाते हैं। लहसुन और हरी मिर्च का तड़का लगाते हैं। तड़का लगाने के बाद हम इसको काफ़ी अच्छे से देर तक पकाते हैं। ये पहले हमारा मसाला है जो हम इसे तेल में डाल देंगे, थोड़ी देर इसको पकने देंगे। और दाल जो हमारी थी चने और उड़द की, उसको हमने पीस ली थी। पीसने के बाद हमने उसको भून भी लिया है फ्राई पैन में। भूनने के बाद हमने उसको घोल बनाकर तैयार कर लिया है और यही घोल हम इसी मसाले में डाल देंगे और इसको हम चला देंगे। तो देखिए ये हमने अपनी सब्जी इधर छौंक दी है और इधर ये हमारे जो पकौड़ी थी ये भी हमारी पक चुकी हैं। तो इनको हम निकाल लेंगे बाहर। निकाल के थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, क्योंकि आयुष्मान को ये पकौड़ियाँ सूखी हुई अच्छी लगती हैं, बच्चे इनको सूखी भी खाते हैं। और हमें ये थोड़ी सी पकौड़ियाँ जो रहेंगी अभी हम अपनी सब्जी में भी डालेंगे। तो पकौड़ी में ये जब पकौड़ियाँ दाल में डाल दी जाती हैं, सब्जी में डाली जाती हैं, तो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है सब्जी। तो इसमें हम स्वादानुसार नमक डाल देंगे और नमक डालने के बाद इसको चला देंगे।
चलाने के बाद दोस्तों हमारी जो ये पकौड़ी थी हम एक एक करके इसी सब्जी में डाल देंगे। तो ये हमारी जो सब्जी है ये पककर दो गुने स्वाद की बनेगी, बहुत ज़्यादा लाजवाब इसका स्वाद लगता है। तो अभी इसमें उबाल आएगा, उबाल आने के बाद हम सारी पकौड़ी इसमें डाल देंगे। तो देखिए उबाल आ चुका है और अब हम पकौड़ियाँ एक एक करके डाल देंगे। थोड़ी पकौड़ी हम रख लेंगे क्योंकि बच्चों को सूखी भी पसंद है, तो बच्चे सूखी भी खाएंगे। इसके अलावा हमने चावल पका लिया है और आटा भी हमने तैयार कर लिया है। तो चावल लगभग हमारा पक के तैयार है, अभी प्रेशर नहीं निकला है। तो देखिए सब्जी भी हमारी रेडी है। vlog अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। Thank you.